दूस्तों कुछ ब्लोगर का कहना है कि जब भी हम आर्टिकल का फोकस कीवर्ड डालते हैं फोकस की फ्रेज में तो यहां पर फोकस की फ्रेज ग्रिन नहीं होता है और वो जानना चाते हैं आखिर फोकस की फ्रेज क्या होता है तो हम इसको ग्रिन कैसे करें अगर एलो में है त तो इस तरह का आपका भी प्रिश्ण है तो जानने के लिए इस वीडियो को continue सुरूच के लास तक सुरूच देखें नमस्कार दूस्तो आप देख रहें PC Computer हैं दी सबसे पहले मैं आपको बता दूँ फोकस कीवर्ड आपके टाइटल से रिलीटिट होना चाहिए हना मैंने फोकस कीवर्ड से रिलीट काफी वीडियो बना दी है तो आप दूस्तो चैनल पर जाकर उस सेपरेट वीडियो को दे सकते है प्रेलिस्ट में जागे आप तो SEO की टुटल में या कह सकते है बटपीस की टुटल में आपको वीडियो मिल जाएगा तो दूस्तो बात आती है कि अगर हमें इसे ग्रीन करना हो तो कैसे करेंगे फोकस की प्रेज को को कि यहां पर अभी यह लो आ रहा है हाना बहुत को रेड रहता है तो उनको भी प्रब्लम होती है दूस्तर सबसे पहले मैं आपको बता दूँ एंड यहाँ पर हम इसको उठाते हैं तो अगर आप जब तक focus keyword नहीं डालेंगे तो key phrase वाले जो भी length है वो नहीं आईगी सबसे पहले आपको focus keyword बनाना है focus keyword सबी जगा यूज होता है आपको पता यह मैंने बता दिया तो focus keyword हम ले लेते हैं यहाँ पर save password delete कैसे करें क्योंकि हमने इसी पर article लिखा हुआ है ठीक है तो save एक word ID दूसरा word and password तीसरा word and delete चोता word and पांच वाक कैसे और करें छे वर्ड है पूरे हना कैसकते छे सब्दे ना कि करेक्टर ठीक है तो छे सब्दे इसके अंदर save अलग हो गया ID अलग हो पासवर्ड डिलिट कैसे करें हम नीचे आते हैं तो यहाँ पर key phrase length ठीक है focus keyword में आपका title ठीक है लेकिन यहाँ पर recommend for word बोल लिया जी हना तो यहाँ पर फोर word लिखना है तो यहाँ पर अभी कितने हो रहे हैं यहाँ पर हो रहे हैं शेप ID पासवर्ड डिलिट कैसे करें 6 word हना 6 यहाँ पर सब्द हो रहे हैं अब दोस्तों आपको करना क्या है पहले ऊपर फिकसर जाएंगे तो सेप आइडी पासवर्ड डिलीट कैसे करें यह अपने लिया है तो हम किसी भी यहां पर सब्द को नहीं यफ़ हम केवल कैसे करें को उठाएंगे बागी का यह पूरा सेम का सेम रहेगा हम नीचे जाते हैं और यहां पर कैसे करें इसको उठा देते है जैसे अठाएंगे दोस्तों यह fix हो जाएगा तो नीचे आते हैं तो देखिए यहां पर देखिए की प्रेस यहां पर fix हो गया तो इसका नीचे यार होगा keyword density keyword metrics length यह भी ठीक है यहां पर key press and title ठीक है key press and select भी ठीक है हाना तो दोस्तों अभी यह आपर focus keyword है जो तो fix हो चुका है density वगरा है fix हो चुक है इसलिए वह show नहीं हो रहा ठीक दोस्तों अगर आप फोर्क यहां पर word लिखेंगे तो focus key press का जो section है वो पूरी तरह से green हो जागा आपको कोई भी error देखने को नहीं मिलेगी ना तो आपको orange signal मिलेगा नहीं red signal ठीक है तो इस तरह से हम sort out करते है focus key press की और focus key press होता है आपका focus keyword और यह focus keyword आपके यहां पर title में mention होता है URL में mention होता है and paragraph में mention होता है बीच में mention होता है and images के अंदर भी mention होता है and description के अंदर भी mention होता है हाना तो यह कुछ basic जान करें थी जो यूच्वर हमसे पूच रहे थी I hope आपको यह वीडियो काफी helpful लगा दूस्तों इस तरह की helpful बोड़ी को लिए हमारे चल्प बने रहें रहें कर फेंटेंक्स और